Hi guys, chemical engineering Adda channel पर आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे pressure swing absorption for a nitrogen generation. Means pressure swing absorption के द्वारा हम nitrogen का जनरेशन किस प्रकार करते हैं। तो सबसे पहले गाइस देख लेते हैं Pressure Swing Adsorption क्या है। Pressure swing absorption gas separation का एक प्रोसेस है जिसमें हम बेसिकली ये जानते हैं कि कुछ मॉलिकुलर सीव्स जो क्रिस्टलाइन मेटल होते हैं, मीन्स गाइस जो एब्जॉर्बर में ये लगे हुए हैं ये मॉलिकुलर सीव्स होते हैं। जो क्रिस्टलाइन मेटल होते हैं इनकी ये कैपेसिटी होती है कि ये अपने थ्रू किसी फिक्स गैसेस को ही पास होने देते हैं और अदर गैसेस को रोक देते हैं। मीन्स गाइज जो कुछ फिक्स गैसेस होती हैं वही पास होंगी और अदर गैसेस को ये रोक देती हैं। इन्हें मॉलिक इन्हें मीन्स गाइज जो ये मॉलिकुलर सीव्स हैं इन्हें एब्जॉर्बेंट भी कहा जाता है। मीन्स गाइज जो अदर गैसेस हैं उन्हें ये एब्जॉर्ब कर लेते हैं और कुछ फिक्स गैसेस को ही पास होने देते हैं। तो गाइज इस पूरे प्रोसेस में nitrogen generation के बारे में बताया जाएगा कि Pressure Swing Adsorption के द्वारा nitrogen generation किस प्रकार करते हैं। तो गाइज कुछ nitrogen के बारे में बेसिकली जान लेते हैं। तो गाइज सबसे पहले जान लें कि जो हमारा एटमॉस्फेयर है या वायुमंडल, उसमें अठहत्तर परसेंट nitrogen पाया जाता है। तो गाइज उस अठहत्तर परसेंट nitrogen में वन कुछ अदर गैसेज भी मिली होती हैं और उन अदर गैसेस को रिमूव करके किस प्रकार nitrogen प्राप्त किया जाता है। तो गाइज nitrogen का कुछ बेसिक चीज़ें जान लेते हैं। जैसे कि nitrogen का फार्मूला आपको दिख रहा है ना, एन एन टू होता है, सॉरी गाइज nitrogen का फार्मूला एन टू होता है। इस ये रंगहीन, गंधहीन, स्वादहीन होता है। पृथ्वी के वायुमंडल में अठहत्तर परसेंट पाया जाता है। इसकी खोज गाइज डेनियल रदरफोर्ड ने सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी में खोज किया था। उस टाइम इसका नाम एजोट रखा था। सत्रह सौ नब्बे में इसका नाम nitrogen रखा गया। और nitrogen का बॉइलिंग पॉइंट जो होता है गाइज minus one hundred ninety five point eight degree Celsius होता है और इसका freezing point minus two hundred ten degree Celsius होता है। जो इसका गाइज कुछ nitrogen के फ़ायदे हैं वो जान लेते हैं। nitrogen न्यूक्लिक एसिड को बनाता है और जिससे हमारे डीएनए आरएनए का निर्माण हो। मीन्स गाइज जो न्यूक्लिक एसिड बनता है वो nitrogen के nitrogen से ही बनता है और ये हमारे डीएनए आरएनए को भी बनाते हैं। और nitrogen जो होता है वो फूड को डाइजेस्ट करने में भी हेल्प करता है। और जो गाइज इसका यूज है वो आइसक्रीम बनाने में, ट्यूबलाइट बल्ब के अंदर यूज होता है, हवाई जहाज़ के पहियों में भी इसका यूज किया जाता है गाइज टेम्परेचर मेंटेन करने के लिए। और जो एनिमल्स का स्पर्म होता है उसे भी रखने में nitrogen लिक्विड का यूज किया जाता है गाइज। तो गाइज सब फिर फिगर के थ्रू देख लेते हैं किस प्रकार nitrogen generation होता है।
सबसे पहले गाइज हम एटमॉस्फेरिक एयर को लेते हैं जिसे हाईली कंप्रेस किया जाता है, मीन्स उसका प्रेशर काफ़ी ज़्यादा रिड्यूस किया जाता है। फिर इसे एब्जॉर्बर ए टैंक में देते हैं। गाइज यहाँ पे दो एब्जॉर्बर लगे हुए हैं, एब्जॉर्बर ए एब्जॉर्बर बी। तो गाइज ये दोनों एक ही टाइम पे वर्क नहीं करते हैं। जब एब्जॉर्बर ए की कैपेसिटी ख़त्म हो जाती है तो एब्जॉर्बर बी के थ्रू हम प्रोसेस करते हैं और इसे एज ए रेस्ट पोजीशन पे करके इसे क्लीन किया जाता है। इस ये जो मॉलिक्यूलर सीव्स लगे हैं इसमें अदर गैसेस को एब्जॉर्ब करने की टेंडेंसी ख़त्म हो जाती है, इसीलिए इसे फिर से रीजनरेट किया जाता है और इसमें प्रेजेंस गैसेस को एटमॉस्फेयर में रिलीज कर दिया जाता है। तो गाइज सबसे पहले एयर को हाईली कंप्रेस करेंगे, फिर इस एब्जॉर्बर ए में इसे हम देते हैं। गाइज एब्जॉर्बर ए में जो मॉलिक्यूलर सीव्स लगे होते हैं, ये जो अदर गैसेस हैं उसको ये एब्जॉर्ब कर लेंगी और कुछ फिक्स गैस मीन्स जो nitrogen होगा उसको ये जाने देती हैं। और जब इसका प्रेशर रिलीज़ किया जाता है तो मीन्स गाइस जहाँ यहाँ हाईली कंप्रेस करेंगे, फिर इस एब्जॉर्बर ए में देंगे, यहाँ पे जो मॉलिक्यूलर सीव्स लगे हैं वो अदर गैसों को रोक लेते हैं और ओनली nitrogen को आगे जाने देते हैं। और फिर इस एब्जॉर्बर ए में ऊपर से वाल्व को ओपन करते हैं और प्रेशर रिड्यूस करते हैं। तो गाइज इसका प्रेशर, एब्जॉर्बर ए का प्रेशर कम होने से ये मॉलिक्यूलर सीव्स अदर गैसों को एब्जॉर्ब कर लेते हैं और nitrogen गैस इस पाइपलाइन के थ्रू इस pressure swing absorption nitrogen buffer tank में जाता है। और फिर इस टैंक में एक ट्यूब कनेक्ट होता है या नली होती है, कनेक्ट होती है, जहाँ पे एक ऑटो एनालाइजर लगा होता है। मीन्स गाइस जो nitrogen गैस यहाँ पे आया है उसमें कितने अमाउंट में oxygen प्रेजेंस है। अगर ज़्यादा अमाउंट में oxygen प्रेजेंस है तो ये गाइस क्लोज हो जाता है और पूरा प्रोसेस फिर से स्टार्ट होता है। और अगर oxygen का अमाउंट कम है इस गैस में तो फिर ये आगे से, सेंड कर देता है और हमारा nitrogen प्राप्त हो जाता है। और गाइस जब हम इसकी टेंडेंसी फुल हो जाएगी, मीन्स जो nitrogen generation का काम है अगर ये अच्छी तरीके से अब कर नहीं पा रहा है या फिर जो मॉलिक्यूलर सीव्स हैं इनकी एब्जॉर्बेंट हो, मीन्स जो अदर गैसों को एब्जॉर्ब कर रहे हैं उसकी टेंडेंसी ख़त्म हो गई है, तो इसलिए हम इसका वाल्व क्लोज कर देते हैं और इधर से भी इसका वाल्व क्लोज कर देंगे और ये वाल्व खोल देते हैं, इधर से वाल्व खोल देंगे और इसको एज ए रेस्ट पोजीशन में डाल दिया जाता है, जहाँ से इसमें प्रेजेंस गैसेस और जो इम्प्योरिटीज रहेंगी उसे क्लीन किया जाता है, इसे फिर से प्रोसेस कंटिन्यू करने के लिए। और इस एब्जॉर्बर बी से हम तब तक काम करते हैं और एब्जॉर्बर बी में भी यही प्रोसेस होता है। आई होप गाइज आपको वीडियो पसंद आया हो। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन दबाना न भूलें। अगर गाइज आप इस वीडियोस के पीडीएफ चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना न भूलें, जहां पर डिप्लोमा इन केमिकल इंजीनियरिंग के सभी नोट्स पीडीएफ फॉर्म में अवेलेबल हैं, जहां से आप free of cost diploma in chemical engineering के नोट्स डाउनलोड कर सकते हैं। Thank you guys.